नमस्कार किसान साथियों, Real Kisan चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं सुखेंद्र सिंह। किसान साथियों, तो कुछ लोगों ने क्वेश्चन किए थे कि VNR जो 212 बैंगन है तो वो कहाँ कहाँ लगा सकते हैं और उसकी यील्ड क्या है पर एकड़। तो आज उसी के विषय में चर्चा करेंगे कि जो VNR 212 बैंगन है, ये हमारे हिसाब से बहुत बेस्ट वैरायटी है। ये दो किस्म की आती है, एक तो जो हम बीज के द्वारा लगाते हैं वो आपको ऑनलाइन मिल जाएगा बीज, और एक इसका छत्तीसगढ़ में इनका VNR वालों का जो है प्लांट है, तो वहाँ से ये ग्राफ्टेड पौधा भी देते हैं, ये 212 का ही। तो अगर हम ग्राफ्टेड पौधे की बात करें तो जो कंपनी यील्ड की बात करती है वो करती है तकरीबन 1200 कुंटल, और 1200 कुंटल ग्राफ्टेड पौधे से लोगों ने लिया भी है, लेकिन ग्राफ्टेड पौधा हर कोई अफोर्ड नहीं कर सकता। तो उसमें क्या दिक्कत आती है कि वो दस रुपया पौधा देते हैं वहाँ से। तो आप लोगों को पता ही है कि कम से कम दो फीट की दूरी होनी चाहिए बैंगन के पौधे की। तो ये जो मैंने लगाया है ये मैं आपको दिखाता हूँ, ये मैंने पौधे से पौधे की दूरी इसमें दो फीट रखी है और ये मैंने नालियों के अंदर लगाया, ठीक है। ये मेड़ के ऊपर है और मेड़ के ऊपर ये जो मेड़ बीच में गैप है वो तीन फीट का है। तो तीन फीट के हिसाब से मेरे खेत में जो मैंने पौध तैयार करके लगाया था तो ये लगभग चार साढ़े चार हज़ार पौधा लगा है, ठीक है जी। तो चार चार हज़ार तो बिल्कुल है ही फिक्स, मतलब पैंतालीस सौ पौधा लग जाता है, लेकिन चार हज़ार आप मान के चलो। तो चार हज़ार पौधे की मैं बात करूं तो ये मैं इसमें से, मेरा ये एक एकड़ का खेत है और मैं इसमें से लगभग 200 किलो बैंगन डेली तोड़ रहा हूँ आज तकरीबन एक महीने से। अब आप इस चीज़ से अंदाज़ा लगा सकते हो कि 200 किलो बैंगन मैंने रोज़ तोड़ा है, ठीक है। और पूरा एक महीना मुझे हो गया तोड़ते तोड़ते। मेरे यहाँ छोटी मंडी है तो थोड़ा ही थोड़ा मैं ले जाता हूँ मंडी में। जैसे आपको मैं दिखाता हूँ, ये मैंने देखो तोड़ा है, ये टूटा हुआ पड़ा है, ये तकरीबन 100-200 किलो में तोड़ लेता हूँ। और ये देखो आप, बढ़िया साइज़ निकल रहा है।
ठीक है जी, ये देखो बढ़िया साइज़ निकल रहा है। ये लगभग इसका एक बैंगन का वजन 200 ग्राम के आसपास होता है। अगर ये ज़्यादा बड़ा हो जाए तो ये लगभग जो मेरे हाथ में है ये 200 ग्राम की समथिंग है, और इससे भी कुछ बड़ा हो जाता है जो भूल चूक से रह जाते हैं तो बाजी बाजी ये लगभग, ये देखो ये लगभग 300 ग्राम का हो गया है। लेकिन जो 200 ग्राम का साइज़ है वो अच्छा साइज़ है। तो अब आप इस हिसाब से अंदाज़ा लगा लो कि एक पंजाब के भाई साहब हैं, उन्होंने कमेंट करके पूछा था कि सर ये क्या पंजाब के अंदर VNR 212 हो जाएगी? तो पंजाब के अंदर नहीं, ये पूरी ऑल इंडिया के अंदर होती है। 212 जो ऐसी वैरायटी है कि अपने इंडियन इंडियन सॉइल में कहीं भी ये एडजस्ट हो जाएगी और ये हर जगह होती है। ठीक है जी। ये मैंने जो VNR 212 लगाई थी, ये हमारे यहाँ शिकोहाबाद में एक हैं, इसके कंपनी के ही स्टाफ के लोग हैं, तो उन्होंने मुझे इसकी सलाह दी थी लगाने की, तो मैंने इसमें लगाया है। और आप ये देख सकते हो कि दिसंबर और जनवरी कितनी भीषण बरसात हुई, सर्दी भी पड़ रही, अभी भी पड़ रही है, और उसके बावजूद मैं पाँच बीघा खेत से लगभग एक एकड़, हमारे यहाँ सवा पाँच बीघा का एकड़ होता है, लेकिन एक एकड़ खेत में अब आप इससे अंदाज़ा लगा लो कि 200 किलो मैंने रोज़ तोड़ा, तो तीस दूनी लगभग 6000 किलो मैंने तोड़ लिया। और 6000 किलो तोड़ने के बाद भी अभी भी लगभग मैं आपको अगर दिखाऊं तो एक एक पौधे पे तीन तीन चार चार किलो के लगभग लगा हुआ है। ये पत्ते इसमें बहुत हैं, मैं आपको दिखाता हूँ। ये मौसम ख़राब की वजह से ही गड़बड़ हो गया था। ये मैं आपको दिखाता हूँ, ये देखो, ये देखो अंदर लगे हुए हैं। इसी तरीके से ये जो है लगभग तीन तीन चार चार किलो इसमें दिखाओ, तो इससे आप ये अंदाज़ा लगा सकते हो कि तीन तीन चार चार किलो लगभग अभी पर पौधा लगा हुआ है। तो अभी तो ये भीषण सर्दी की बात है। सर्दी में आपको पता होगा कि बैंगन की यील्ड आती ही नहीं ज़्यादा, क्योंकि हमारे यहाँ खुद मैं मंडी में ले जाता हूँ तो किसी का बैंगन आ नहीं रहा इस टाइम, मैं अकेला ही हूँ बैंगन वाला। तो अभी इसका मुझे इसी चक्कर में रेट भी अच्छा मिल रहा है। अभी हमारे यहाँ बीस से पच्चीस रुपया, तो साथियों बीस से पच्चीस रुपया हमारे जाते ही मंडी में बिक जाता है। और ये जो मैं मंडी की बात कर रहा हूँ, ये हमारी मंडी है ज़िला एटा और तहसील अलीगंज की मंडी। बहुत छोटी सी मंडी है, बहुत बड़ी मंडी नहीं है। हमारे आसपास में फर्रुखाबाद है, प्रकाशगंज है, एटा है, मैनपुरी है, ये सब बड़ी मंडियाँ हैं। लेकिन हमारे जो मंडी है वो है छोटी अलीगंज की, तो कोई ख़ास मंडी नहीं है, लेकिन फिर भी वहाँ बीस से पच्चीस रुपये आराम से ये बिक रहा है। और इसीलिए मैं थोड़ा थोड़ा तोड़ता हूँ क्योंकि हमारा आराम से निकल जाए। हमें ज़रूरत क्या बड़ी मंडी में जब हमारा छोटे में रेट आ रहा है। तो अब आप इसकी यील्ड की बात कर लो तो हमारे हिसाब से ये अपनी लाइफ में एक सीज़न में, हाँ एक चीज़ और याद रखना दोस्तों, ये पौधा पूरी साल चलने वाला है। आप इसको एक फसल को छः महीने के अंदर नहीं नापना, ये पूरे एक साल चलेगी और छः महीने के अंदर अंदर ये कम से कम आपको तीस किलो हमारे हिसाब से दे जानी चाहिए। क्योंकि मैं अभी कम से कम लगभग इसमें से लगभग तीन चार किलो के हिसाब से तो तोड़ ही चुका हूँ और तीन चार किलो लगा हुआ है। लगभग ये तीस किलो के आसपास एक सीज़न में देगा, इतना देगा ही देगा। जिस हिसाब से इस पर फ्लावरिंग है, यील्ड है, तो इस हिसाब से ये देगा ही देगा। तो आप इसी से अंदाज़ा लगा लीजिए कि कितनी हमें मुनाफा होती है। क्योंकि मैं अगर कह दूं झूठ साच के नहीं इसमें पाँच लाख दस लाख, तो हाँ ये निश्चित बात है पाँच लाख से नीचे इसमें सवाल ही नहीं उठता है कि इससे कम इसमें एवरेज आए। अब उसके बाद फिर मैं इसकी कटिंग कर दूंगा एक फसल लेने के बाद, नेक्स्ट सीजन ये ही पौधा चलेगा, मुझे नया पौधा नहीं लगाना, ये पूरे साल का है। ठीक है साथियों, तो जो कमेंट करके पूछा था कि सर पंजाब में या कितनी यील्ड, तो मैंने वो आपको बता दिया कि एक सीज़न में ये तीस किलो से कम नहीं देगा। और एक फ्रूट इसका 200 ग्राम, कंपनी तो 100-150 ग्राम लिखती है, लेकिन ये 200 ग्राम से नीचे नहीं होता, 200 ग्राम से 300 ग्राम का होता है, बढ़िया साइज बनता है। और सबसे अच्छी खासियत इसकी ये है कि इसके अंदर बीज बहुत कम है और खाने में बहुत ही स्वादिष्ट है। जो लोग कहते हैं कि नहीं भरते के लिए हमें गोल ही चाहिए, ये गोल वाले को फेल कर देगा भरते में।
क्योंकि हमारे गांव के अंदर जो है सबसे ज़्यादा ये बिकता है। जबकि आप लोगों को पता होगा जिस क्षेत्र में आप, जिस गांव के अंदर आप खेती कर रहे हो, आपकी सब्ज़ी कोई पसंद नहीं करने वाला, लेकिन ये वैरायटी हमारी गांव की हाथों हाथ बिक जाती है। लोग हमारे घर पे आते हैं लेने कि जी भरते के लिए बहुत अच्छा, बहुत स्वादिष्ट है। क्योंकि और सब बैंगनों में बीज की मात्रा बहुत ज़्यादा होती है, इसमें नाम मात्र का बीज है, इसलिए। और इसमें गूदा ही गूदा है, नर्म पीस है, ये हार्ड नहीं है, ये नर्म है। इसको आप ये हल्का सा ऐसे जैसे दबाओगे, इसको आप हल्का सा ये देखो, ये देखो, ये आराम से दब रहा है। ये बहुत मुलायम है क्योंकि इसके अंदर गूदा ही गूदा है। मैं आपको लाओ एक ही ख़राब पीस देखो दिखाता हूँ, आप देखो इसमें, इसमें जो बीज है वो नाम मात्र का बीज है। ये आप देखो, मैंने देखो पूरा फोड़ दिया, इसमें बीज होता ही नहीं है, नाम मात्र का सीड निकलेगा, बाकी इसमें सारा ये गूदा ही गूदा है, नाम मात्र का सीड होता है। इसीलिए खाने में ये बहुत ही टेस्टी है, बहुत बढ़िया है। तो मेरी तो राय यही है कि VNR से बेस्ट बैंगन नहीं है कोई। बाकी आप लोगों की जैसी भी कमेंट में राय हो, मैं वो भी मुझे आप बताना कि शायद इससे अच्छी भी कोई वैरायटी है तो मैं उसको भी लगा के देखूंगा। तो किसान साथियों, अगर हमारा वीडियो आपको पसंद आया हो तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। सब्सक्राइब करने से मनोबल बढ़ता है और आगे जो है इसी तरीके से हमारे साथ जुड़े रहिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।